अगर आपको करोड़ों रुपए की lottery का मैसेज आता है तो सावधान हो जाइए, नहीं तो आप अपनी गाढ़ी कमाई से हाथ तक धो बैठ सकते हैं। Delhi police ने एक ऐसे ही गिरोह का पर्दाफाश किया जो अब तक सैकड़ों लोगों को इसी तरीके से अपना शिकार बना चुका है। ये रिपोर्ट देखिए।
करोड़ों रुपए lottery निकलने का झांसा देकर भोली भाली जनता से लाखों रुपए ठग लेते थे। मेरे ठीक पीछे आप तस्वीर देख सकते हैं, इनमें दो विदेशी नागरिक हैं, नाइजीरियन मूल का बताया जा रहा है, साथ ही साथ एक इंडियन भी है। ये विदेशी नागरिक शानदार तरीके से हिंदी भी बोलता है, साथ ही साथ सिंधी और पंजाबी भाषा पर भी इसकी अच्छी खासी पकड़ है।
Delhi police को पिछले छह साल से इनकी तलाश थी, लेकिन हर बार ये चकमा दे देते थे। फराटेदार अंग्रेजी, पंजाबी और सिंधी बोलने में माहिर इस गिरोह ने बीते चार महीने में एक शख्स से साठ लाख रुपए ऐंठ लिए। करीब आठ करोड़ की lottery निकलने का झांसा देकर इन्होंने 18 अलग अलग बैंकों में रुपए डलवाए।
चार महीने में उन्होंने साठ लाख रुपए ले लिए। और जब हमारे पास कंप्लेंट आई तो उन्होंने जो हमको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की उसके बेसिस पे आ, हमने इस पे काम करना शुरू किया। And I can tell you it was a brilliant piece of detective work.
इनके कब्जे से पुलिस ने नौ सौ छियानवे सिम कार्ड, 18 विदेशी सिम कार्ड, उनचास मोबाइल, सात लैपटॉप, तेरह डेटा कार्ड के साथ साथ कई बैंकों के passbook, debit card, credit card बरामद किए। इनके सहारे ये हर दिन करीब सात हजार लोगों को एसएमएस भेजकर करोड़ों की lottery निकलने का झांसा देते थे। 700 सिम कार्ड से हर दिन 100-100 एसएमएस भेजते थे। इसके अलावा लोगों को झांसे में लाने के लिए इन्होंने भारतीय रिजर्व बैंक की दो फर्जी वेबसाइट भी बना रखी थी। अब तक इन्होंने करीब 500 लोगों को चूना लगाने की बात कबूली है।
उसको साढ़े चार करोड़ रुपए का इन्होंने लालच दिया lottery का, and they took seven and half crore from him. मतलब अब आप ये समझिए कि उसकी शायद इन्होंने फैक्ट्री तक बिकवा दी, साढ़े चार करोड़ के झांसे में साढ़े सात करोड़ रुपए इससे ले चुके थे।
लोगों से पहले छोटी रकम अपने बैंक अकाउंट में डलवाते थे, उसके बाद अलग-अलग बहाने से रुपए जमा करने को कहते थे। कभी कन्वर्जन फीस तो कभी प्रोसेसिंग फीस, कभी anti terrorist charge, anti money laundering charge.
बता दें कि इनका वीज़ा पिछले तीन साल पहले ही खत्म हो चुका था, उसके बाद भी दिल्ली में अलग-अलग लोकेशन में रह करके ये इस तरह का धंधा कर रहे थे। बहरहाल गिरफ्तारी के बाद इनसे पुलिस सघन पूछताछ भी कर रही है कि इनके तार और कहां-कहां जुड़े हुए हैं। कैमरा पर्सन महेंद्र के साथ Pawan Mishra, news world India, Delhi.